ऐसी वानी बोली ये मन का आप खोई, और अनको शीतल करे आप वह शीतल होई नमस्कार, मैं हूँ अंजली और आप देख रहे हैं News NCR आज हम आपको पंचाब के एक किसान अफ्तार सिंग के बारे में बताएंगे जो की अपने साथ साथ दूसरों की जिंदगी में भी मिठास घोल रहे हैं अफ्तार अपने खेतों में गन्ने की खेती करते हैं और फिर खुद उससे गुड़ बना कर लोगों को बेचते हैं लोगों को उनके गुड का स्वाद इतना पसंद आता है कि लोगों की डिमार्ण ही खतम नहीं होती। अब तार सिंग ने मलेशिया में आठ वर्ष नौकरी की, लेकिन उन्हें वो नौकरी और वहां का लाइफटाल रास नहीं आया। जिस कारण वो गाउं लोटाए और गन्ये की खेती से गुड बना कर वेचने का काम शुरू किया। पठान कोट से सटा गोसाईपुर अब गुड के कारोबार से जाना जाने लगा है। उनके देशी गुड की मांग पठान कोट ही नहीं बलकी पंजाब वे अन्य राज्य और विदेश में भी होने लगी है। अवतार सिंग रोज डेड़ कुइंटल गुड तेयार करते हैं जो की हाथो हाथ बिक जाता है। सर्दी के सीजन में अब तक करीब 5 अलाक रुपे की आय हो चुकी है और यही नहीं उन्होंने करीब 4 लोगों को रोजकार भी दिलाया है। उन्होंने बताया कि गुड बनाने का काम उनके लिए बिलकुल नया था। जिसको सीखने के लिए वो क्रिशी विभाग में आयोजित कैम्प में गए और उन्होंने वहाँ पर गुड बनाने की बारी क्या सीखी। अफ्तार सिंग विदेशों में देशी गुड 70 रुपे प्रतिकिलों के हिसाब से बेचते हैं। उनके हातों का बना गुड जर्मनी, अमेरिका, आस्ट्रेलिया, दुबई, इंग्लेंड, आधी के देशों में हर साल जाता है। यहाँ पर बसे भारतिये उनसे गुड की मांग करते हैं और पारसल से इसे मंगवाते हैं। अब तार सिंग बताते हैं कि उनका गुड शुद और देशी है और वो इसमें कोई भी केमिकल नहीं मिलाते हैं। इसी कारण उनके गुड की मांग बहुत अदिक है। उनका कहना है कि नौजवान पीडी के लिए शुद गुड बहुत ही लाबदायक और सेहतमन्द होता है। उनका मानना है कि नौजवान पीडी देश में रहकर भी रोजगार प्राप्त कर सकती है। आज की इस खबर में बस इतना ही देखते रहे है नौजवान पीडी देखते रहे हैं।